हेलो गाईज वोलकम बैक टू माई चैनल महाजन क्रियेशन आगे बढ़ो तो आर्ट्स फेस्टिबल जो गुवा में हो रहा था 15 से 23 तारिक तक तो आज उसका लस्डे है तो हम और मेरा मम्मी आई हूँ और मम्मी को इधर ढूनने ही पा रही हूँ क्योंकि इतना जादा भीर होने के वज़े से मैं 24 तारिक मेरा चैनल पर कोई वीडियो अपलोड नहीं हो पाया तो चलिए आगे बढ़ते यह जो सिकुरिटी आपको देख रहा है यह सिकुरिटी मेरे को ऐसे अटका दिया है ऐसा लग रहा है बीना पास का मेरे को अंदर जाने ही नहीं देगा फिर मै बोला भया मैं तीन दिन से यही कर रही हूँ ब्लॉक बना रही हूँ आप ब्लॉक देख लो फिर बोला ठीक है मैं आप अंदर जाईए तो आज इतना भीर इसलिए हो रहा है सत्तर अस्ती हजल लोग इसलिए हुआ है क्योंकि हमारे बीच में बेस्ट प्लेबक सिंगर शिल करेंगे तो वीडियो में शुरू से लेके लास्त तक बनी रही है और चलिए फास्ट गाना आप लोगों को सुना देते हैं हावाओं में बने है हटाओं में बने है मैं परखा तरी तू मेरा बार जो तेरे ना हुए हो किसे के लाए हो दूबाणी मैं तरी तू मेरा बार जो तरी तू मेरा बार जो तेरा है हजरों देशी को तक बीड़े सी मिली है इक रावा अरही बेस्ट गाना बने है तो चलिए गाई सिल्पर राओ जी का थोड़ा हिस्टिरी भी हम लोग जान लेते उनका जामशित पूर में 11 एप्रिल को 1984 में उनका जनम हुआ था और उनका इस टाइम का एज है 39 एर्ज उनका पेरेंस का नाम है एस बी राओ उन्होंने 2009, 2010, 2020 में Film Fair Award for Best Flavor Singer के लिए मिला था उन्होंने जी सिनेमा एवाड मिले था बुलिया सोंग के लिए 2017 में मिर्ची एवाड भी मिले था बुलिया सोंग के लिए उसके बाद उन्होंने इस उमर में नुकावलेया, चलेया, रमया, वस्तमया, तेरे हवाले, बेशरम, रंग, मलंग, सुभान, अल्ला, घुंग, रू, अल्ला, माफ करना, इश्क, शवा, कलंक, बुलेया और मोने रेडियो ये बिंगोली सौंग है और तमिल में भी बहुत सा सौंग गाये हैं उन्होंने, तो उनका बारे में जितना भी बोलू उतना कम है, क्योंकि इस उमर में इतना ज़्यादा प्लेबक, गाना, इतना हीट सौंग देना, और इनका स्टेज पोगणा मैं कप्चर कर पाई हूँ, उसके लिए भले ही मेरा गरदन दुख जाए, या बुखार में ही मैं जाओं उनका वीडियो कैप्चर करने के लिए, तो मैं बहुत ज़्यादा लखी हूँ, क्योंकि दुसरा साल में 2024 में उन्होंने नहीं आने वाला है, दुसरा साल में कोई और आने वाला है, तो इसलिए मैं बुखार में ही चली गई उनका ये पोग्राम कैप्चर करने के लिए, तो आप लोगों को इनका गाना भी थोड़ा सुना देते, किस लेवल का भीड़ था और लोग कितना जादा इंजोई कर रहा था, यहाँ पे 70-80 हजर का बीच में खड़े रहे के उनका वीडियो पकड़ना ये भी बहुत नसीब का बात चली है, सु तो गाइस वीडियो में थोड़ा गौर कीजिए, यहाँ पे एक बॉर्फिन गर्फिन को कंदा के उपर चड़ा के वो वीडियो पनाने के लिए मदद कर रहा है, सोचिए किस लेवल का पोग्रम हो रहा है, तो चलिए और एक बार गाना सुन लेते हैं तो एक हो पला है, तो चलिए जगर के वो वीडियो के वो वीड़ा ATE माल सच में घूंगरू तूटने वाला पर्फोमेंस हो रहा था फूल अप एनजी के साथ उन्होंने गाना गा रहा था और हम लोगों को इंजॉयमेंट दे रहा था सच में बहुत जादा इंजॉयमेंट हुआ है और पब्लिक का रियक्शन तो आप देखी सकते इसका बाद वाला गाना भी सुन लीचे तो दो आप इना इना पादा इना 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 उसका दो आप आप दो आप दो आप अधीत किया है करों कुंप अक्राइब I am I am Miche Shree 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 मैंने कि अली कorgt रहा dawsoniale सब्सक्वार एंवाने को प्लेका कि दो्रो positivity सब्सक्क्राइब है तEMA कि थे लुड़ी है कि अली को घ्रेक दो फर्में कि दो अगोसरे में से अखितना दिया लू कताइग? मैसमेरी आन्या ही ऑटारो कि में से अखितना है मैं अखितना है कि मैं अण्याद कियो मैं पाईगा क् ichचल व्याह权 hablar विश्ट वायो पे तो गाइस देखी सकते किस तरह का नशा पब्लिक में चड़ गया है उसके बाद एकदम बेशरम रंग सुनके ये लोग नशा में ढूप गया है और भर भर के डांस कर रहे है एकदम मूट के साथ, फूल एनर्जी के साथ मैं बोला थी के मेरा शकल भी थोड़ा दिखा देते हैं पर मेरा बुकहर आ गया था इसलिए मेरा शकल दिखा के भी कुछ फाइदा नी क्योंकि मेरा फेस ही बहुत जादा खरब लग रहा था तो चलिए नेक्स गाना भी अप लोगों को सुना देते हैं सब्सक्राइब अप लोगों से मुखन है याजन alभन करे है, याजन और धुर। तो गाइस आपको क्या लगता है इतना चीलाने का बाद अल्ला तो जरूर माफ कर देगा या आमको तो लगता है हर भगवन हर गौड आके सब लोगो को माफ कर देगा तो चलिए आज 2023 डिसेंबर का पोगरम यही पर खतम होता है तो जो लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं कर रहे हैं तो प्लीज कर दो न यार क्या फरक पड़ता है इतना महनात इतना बुखार में में वीडियो बना रही हूँ तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में 2024 में इसी जगा में यही पर ग्राम होगा टाटा गुर्णाट